कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए सरकार द्वारा 18-44 वर्ष के लोगों को कोवी शेल्ड लगाई जा रही है। आज नूरपूर विधान सफा में वनमंत्री राकिश पर्थानिया के सहयोग से पांच सेंट्रों में जिन लोगों ने पहले से रजिस्ट्रेशन करवाया था उन्हें कोवी शेल्ड लगाई गई और कोवी शेल्ड लगाने वालों को भाजपर युवा मोर्चा द्वारा जू वैक्सिन लगाई जा रही है यहां आज सौ लोगों को वैक्सिन लगाई गई आज पी एक्सी लदोडी में जो हमारा कोविड वैक्सिनेशन कैम्प है यह 18 प्लस 18 तु 44 एज ग्रूप लोगों के लिए है इसमें जो हमारी हमार्चल गॉर्मेंट है उन्होंने स्लॉट बु जो अल्रेडी रिजिस्टर कर चुटे हैं अपने आपके और उन्हीं को आज वैक्सिन लगाई जा रही है हिमाचल भाजपा युवा मोर्चा सचीव भवानी पठानिया ने कहा कि वनमंत्री राकिश पठानिया के माध्यम से नूरपूर के पांच जगहों में कोविड शिल्ड लगाई जा रही है उसे के चलते हमारी युवा भाजपा टीम ने पांच सेंट्रों में कोविड शिल् आज पांच सेंटर में नूर्पूर दाउंस्टी में वेक्सिनेशन नगरी है उसी के चलते हैं आज हमारी इवा मुर्जा की टीम पांचों के पांच सेंटर ने जो यहां पे लोग आ रहे हैं उनको रिक्रिस्मेंग दे रही है हमने अपनी गाडियें भी हर सेंटर पे आज मैंने फर्स टाइम यह वेक्सिन की दोज़ गाई है तो खीक है विल्कुर नॉर्मल है जैसे थे कोई भी ऐसा वो नहीं है तो यह मैं हमाच्छल सरकार का बहुत ही धन्याबाद करता हूं कि इन्होंने जो 18 प्रस का जो यह आज स्लोट किया है हमारा तो यह अच्छा मह हमारे मंति साब शेरी राकेश पाठानी जी का मैं बड़ा अवारी हूं यह रहोंने बैक्सिन के साथ सबी को जो भी यहाँ पर बैक्सिन लगाना है था मैंने जूस का परबंद भी यहाँ पर किया गया है लाइब टाइम्स टीवी के लिए नूरपूर से लब्दी शर्मा के रिपोर्ट झाल